नमस्कार इंदौर वासियों, मैं डॉक्टर AVIRAL जैन हूँ, बॉम्बे हॉस्पिटल इंदौर। अ, हम लोग लगभग इस कोरोना के लॉकडाउन के नियरली एंड पे हैं। कहीं ना कहीं लॉकडाउन अब फेजिक मैनर में ओपन हो रहा है और कहीं ना कहीं लोगों में मुझे उत्साह दिख रहा है कि वापस अपनी लाइफ को स्टार्ट करना है, बैक टू वर्क जाना है, बैक टू एजुकेशन जाना है, बैक टू हेल्थ जाना है। चीज़ों को कोशिश कर रहे हैं कि पहले जैसी हो पाएँ। तो आप सभी को मैं एक छोटी सी जो चीज़ बोलना चाहूँगा कि अपनी समझदारी से, अपने विवेक से, अपने धैर्य से, अपने साहस से आने वाले समय में व्यवहार करें। ऐसा व्यवहार करें कि आप सुरक्षित रहें, आपका परिवार सुरक्षित रहे और आप सभी लोग अपनी अपनी पुरानी लाइफ पे लौट पाएँ। बहुत बहुत शुभकामनाएँ इंदौर को मैं देता हूँ। सभी मेरे मुसलमान जो भाई लोग हैं, मेरे मित्र, मेरे दोस्त, मेरे पेशेंट, मेरे, अ, डॉक्टर कलीग, मेरे सिस्टर्स, नर्स, उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। कल ईद है, मैं चाहता हूँ आपकी ये ईद बहुत अच्छी हो, शुभ मंगल हो, शुभकामनाएँ। आप सभी से निवेदन है, बहुत शांति प्रिय तरीके से इस ईद को आप मनाएं, लॉकडाउन का पूरा पालन करें, कोशिश करें कि हम इस कोरोना के कारण इस ईद की जो, अ, महक है, जो इस ईद की, अ, रौनक है, वो कम ना हो पाए। इस बार जो 2020 है, सभी त्यौहार लगभग होली से स्टार्ट हुआ। होली, रंग पंचमी, हनुमान जयंती, रामनवमी, महावीर जयंती और फिर अब ईद। हम सभी लोगों में हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, सिख, जैन, कहीं ना कहीं सभी लोगों का, अ, इस लास्ट ढाई तीन महीने में त्यौहार आए और हम लोग जो भारत बेसिकली उत्साह से जो त्यौहार मनाता है वो हम नहीं मना पाए। कहीं ना कहीं उत्साह हमारा रह गया। होता है जीवन में कई बार कुछ ऐसी विषम परिस्थितियाँ आती हैं, हमें मन मारना पड़ता है, हमें कई बार हम चीज़ें जो जैसा करना चाहते हैं नहीं कर पाते हैं। कोई बात नहीं, मुझे लगता है कि चीज़ें बहुत जल्दी ठीक होंगी, बहुत जल्दी ठीक होंगी। आपको हिम्मत रखना है और आपको विवेक समझदारी से काम करना है। आप सभी को मेरी शुभकामनाएं। कल आने वाली ईद की शुभकामनाएं, आने वाले समय के लिए सभी की शुभकामनाएं। हिम्मत बनाए रखें, हम सब मिलके ये कोरोना की जंग जीतेंगे। मैं doctor AVIRAL Jain, Bombay hospital Indore से। धन्यवाद।